आज हम चर्चा करेंगे इलेक्ट्रोनिक मार्केट प्लस इशान्ता के बारे में आए जानते हैं ये जर्चा में क्यूं है आज हम चर्चा करेंगे इलेक्ट्रोनिक मार्केट प्लस इशान्ता के बारे में भारे सरकार के वानेच एवं मुद्योग मंत्री ने आज ही में एक इलेक्ट्रोनिक मार्केट प्लस इशान्ता के शुरुआत की हैं ये जलक्रश्कों और खरिदारों को जोडने के लिए गमंच की रूप में कैम करेगा वहीं ये किसानों को बहतर मुल्य प्राप्त करने में शक्षम बनाएगा इसके इलावा इस पोर्टल से निर्या तक सीदे किसानों से कुणवत्ता पूर्ण उत्पादों के खरीद कर सकेंगे जिससे किसानों को अपने उत्पादों के बहतर दाम मिल सकेंगे इस शांता टर्म वेब पोर्टल के लिए तयार किया गया जिसका इलेक्ट्रोनिक सोल्यूशन फोर अंगेजमेंट एनेए सीएस एफार्मस ट्रेंड इन इक्वा कल्चर है गोर तलब है कि नेशनल सेंटर फोर सस्टेनेबल एक्वा कल्चर भारत सरकार के वानिच एउज्यूग मंत्राले के तहर समुंद्री उत्पाद नीजियात विकास प्राधी करण की एक विस्तारी शाखा है आई ये जानते हैं इलेक्ट्रोनिक मार्केट प्लस सांता के लाभ वे संभावनाओं को इस आंता देश में जलक रश्कों की आई जीवन से लिए आत्मनीरभाटा उत्पाद गुणवत्ता आधी को नए विकल्प प्रदान करेगा ये मंच मोखिक माध्यम से किये जाने वाली व्यापार के पारंपरिक तरीकों को बदल कर अधिक ओफचारिक एवं कानोनी रूप से बाध्यकारी बना देगी इस आनता जले किसानों के जीवन और आई को निम्नलिकी तरीके से बढ़ाएगा जोखिम कम करके उत्पादों और वाजारों के बारे में जागरुपता लाकर आई में बडोत्री गलत कामों के खिलाफ रोख और प्रेकरियाओं में आसानी इस आनता बाजार विभाजन को समाप्त करने के लिए एक डिजिटल ब्रिज है और ये बिचोलियों को खत्म करके किसानों और खरीदारों के बीच एक वेकल्पिक विपणन उपकरन के रूप में काम करेगा ये किसानों और निर्यात्कों के बीच नकदी रहित, संपर्क रहित और पेपरलेस एलेक्ट्रोनिक ट्रेंट प्लेटफोर्म प्रदान करके पारंपरिक जलिये क्रशी में करांती लाएगा ये भविश्य में एक निलामी मंच भी बन सकता है इस आंता सामुहिक रूप से उत्पादों को खरीदने वाले मचवारे वे मृत्यश उत्पादक संग्रथनों को एक साथ लाने का एक माधिम बन सकता है और इससे भारत विश्य के लोग ये जान सकते हैं कि भारती जलिये किसानों के पास कौन से उत्पाद उपलग्द है ये मंच कई भाशाओं में उपलग्द है जो स्तानी आबादी की मदद करेगा एच्छी क्लासेश के लेटेश अब्डेश के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें पुर्बिल आइकन पर क्लिक करें धन्यवाद